हलो फ्रेंड्स आज हम कर्ड राइस बनाएंगी जी हाँ आप ये बच्ची चावल से भी बना सकते हैं नई नोटिफिकेशन के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन का बटन दबाना ना भूलें मैंने यहाँ पर सभी समान और सभी इंग्रीडेंट्स की लिस्ट दे रखी है प्लीज आप उने फॉलो करें तो आप परफ्रेक्ट कर्ड राइस बना पाएंगे यहाँ पर सबसे पहले मैंने फ्रेश कर्ड को अच्छे से बीट कर लिया है दही हमेशा गाड़ा और फ्रेश ह फेवरेट है अब मैंने हापे उबले हुए चावल को ठंडा कर लिया था उन्हें एक बड़े बावल में डाल रही हूं ऐसा करने से जब हम चावल में दही और दूसी चीज़े मिलाएंगे तो अच्छे से मिलेंगे इसमें फ्रेश धनिया और टेस्ट के अकॉर्डिंग न दाला है तो नमक डालने का ध्यान रखें और जब आप पकेवे चावल को हिलाएं तब एक फोक की हल्प से ही हिलाएं इससे ऐसा करने से चावल टूपते नहीं है अब मैं यहां पर जो फेटा हुआ धाई है मिक्स कर रही हूं इसे भी फोक की हल्प से ही मिलाएं आप यह कड़ राइस बच्चे हुए चावल से भी बना सकते हैं अब तड़का लगाने के लिए मैंने यहां पर एक तड़का पैन में गी गर्म किया है इसमें सापू सूखी लालमिश डालें और राइ के दाने तड़का हैं थोड़ी सी ओड़त डाल और चना डाल भी डालें गैस की फ्लेम इसमें सिम पर ही रहनी चाहिए थोड़ा सा हिलाएं और चना डाल और ओड़त डाल को पकने दें इसमें कड़ी पत्ता डालें थोड़ी सी हींग डालें और गैस की फ्लेम बंद कर दें और करी पत्ते का फ्लेवर इस घी में आने दें अब इस तयार तड़के को चावल और दही के मिक्शर में डालें और बहुत ही सावधानी पूरक दीरे से हिलाएं ताकि चावल तूटे न इस तरह से देखिए कितनी जल्दी से टेस्टी और बढ़िया कर्ड राइस बनकर तयार हो गए हैं आप भी इसी तरह से कर्ड राइस बनाएं खाएं और अपनी एक्स्पिरिंस हमारे साथ शेयर करें थैंक यू झाल झाल